हेलो my dear friends, कैसे हैं आप? आज बहुत दिन के बाद हम सब एक दूसरे से मिल रहे हैं। मैं तो आपको देखती रहती हूँ आपकी वीडियो में, लेकिन आपने मुझे बहुत वक्त से नहीं देखा, तो मैंने सोचा आज वीडियो बना के मैं आप सबको दिखा दूं कि मैं जिंदा हूँ, <laughs> मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और मैं आपके सामने वैसी की वैसी ही हूँ जैसे आपने मुझे पहले देखा था। तो जनाब, आज आपको मैं गाना भी सुनाऊंगी और आपके साथ बहुत सी बातें भी करूंगी, बहुत सी बातें जो बहुत वक्त से मैंने अभी सोच रही थी कि आज बताऊं, कल बताऊं, कब बात करूं, तो अब वक्त आ गया है जब मुझे आपके साथ कुछ बातें शेयर करनी है। तो गाना हो जाए पहले। <laughs> आप सब हमेशा कहते हो कि हाँ गाना थोड़ा सा सुनाया जाए। कुछ friends लाइक करते हैं, कुछ हो सकता है बोर भी होते होंगे। तो एनीवे चलिए, इसके साथ जो आज बात करने जा रहे हैं उसके साथ ये गाना मैच करता है, तो मैं दो लाइनें इसकी आपको सुनाती हूँ। जिंदगी इम्तिहान लेती है, जिंदगी इम्तिहान लेती है, दोस्तों की जान, दोस्तों की जान, दोस्तों की जान लेती है, दिल लगी इम्तिहान लेती है, दिल लगी इम्तिहान लेती है, दिल जलों की जान, दिल जलों की जान, दिल जलों की जान लेती है, दिल लगी इम्तिहान लेती है, जिंदगी इम्तिहान लेती है। बस इतना ही सुनाऊंगी, ज्यादा नहीं। और जी ये बात बहुत सच है कि जिंदगी हर वक्त हर किसी का इम्तिहान लेती है। जिंदगी कई बार बताकर इम्तिहान नहीं लेती, कई बार इंसान को थोड़ा सा आ, कहते हैं ना कि थोड़ा सा शक हो जाता है, थोड़ा सा एक आ, अगर आप काफ़ी अपने रब में विश्वास करते हो तो उस रब की तरफ से भी आपको इशारा मिल जाता है कि थोड़ा संभल जाओ, अगर नहीं संभलोगे तो फिर तुम्हें सफ़र करना पड़ेगा। लेकिन कई बार सफरिंग से ये मतलब नहीं है कि आपको दुख सुख जो ज़िंदगी में आते हैं वो आपकी कोई किसी वजह से हैं, या जैसे लोगों ने बहुत बददुआओं का चर्चा उठाया हुआ था कि बददुआएं लगेंगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो नहीं होता है। वो ज़िंदगी के इम्तिहान नहीं होते हैं, वो बस कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में ऐसे आ जाते हैं जो नहीं होने चाहिए। और उनको फिर आपका रब जिसे आप मानते हो वो खुद ब खुद उनको एक किनारे कर देता है ताकि आपकी ज़िंदगी जैसे चलनी है वैसे चलती रहे। और शुक्र है मेरे उस वाहे गुरु का, भगवान का, अल्लाह ताला का, क्योंकि मेरे लिए सब एक हैं। लोगों ने सवाल उठाए कि मैं नॉन मुस्लिम होके मैं अल्लाह का नाम क्यों लेती हूँ। मैं अल्लाह का नाम इसलिए लेती हूँ, आज उन लोगों को बता दूँ कि अल्लाह किसी एक का नहीं है, वो पूरी दुनिया का है। भगवान किसी एक का नहीं है, वो पूरी दुनिया को रचने वाला है। वाहे गुरु, उसको तो पाकिस्तान में भी गुरुद्वारे में एक तरफ उनकी मज़ार है तो दूसरी तरफ उनका जहाँ संस्कार किया गया था, दोनों जगह हैं। तो जी आप किसी भगवान को, किसी खुदा को अलग कैसे कर सकते हो? ये तो बहुत छोटी सोच वाले हैं जो ऐसी बात करते हैं। एनीवे, अल्लाह भगवान ऐसे लोगों को हिदायत दे और ऐसे लोगों को जो भगवान का, खुदा का रास्ता है उस पे चलने की तौफीक दे। ये मेरी दिल से उन लोगों के लिए दुआ है कि खामखा बैठे हुए पाप ना कमाते जाएं, क्योंकि जब ये पापों का टोकरा भरेगा ना तो आप अपने सर पे उसे उठा भी नहीं सकोगे और आपको फिर लाठी पड़ेगी ऐसी जिसको सहना भी मुश्किल होगा। तो जी मुझे आपसे कुछ बातें शेयर करनी है। ये बातें तो वैसे ही हो गई बीच में, इनको करने का मेरा कोई इरादा नहीं था, लेकिन बात से बात निकल आती है तो इसलिए। तो बहुत से दोस्तों को पता है, मैं बार बार उनसे कहती जा रही हूँ कि मेरी बेटी की तबीयत ठीक नहीं थी, मैं, मैं खुद भी हॉस्पिटल की काफ़ी अपॉइंटमेंट्स वगैरह हो रही थी। तो बहुत से टेस्ट लास्ट ईयर से लगातार लगातार कुछ ना कुछ लगा हुआ था और डॉक्टर्स को समझ नहीं आ रही थी कि भाई ये ब्लड टेस्ट में ये क्यों आ रहा है। तो वो कभी एक डॉक्टर से दूसरे डॉक्टर के पास भेजते हैं, दूसरे डॉक्टर से तीसरे डॉक्टर के पास भेजते हैं। अम, जब कोई बात समझ ना आए तो स्पेशलिस्ट जो हैं उनसे सलाह ली जाती है। तो बारी बारी कभी स्कैन हो रहे हैं, कभी ब्लड टेस्ट हो रहे हैं, कभी अल्ट्रासाउंड्स हो रहे हैं, तो समझ नहीं आ रही थी। तो अम, अब इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। देखें, ये शरीर जो है ना हमारा बना हुआ, ये शरीर आहिस्ता आहिस्ता इसमें कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम्स आती रहती हैं। जैसे जैसे हम लोग बड़े होते हैं, अगर हमने शुरू में अपनी बॉडी का ख्याल नहीं रखा, बहुत फ्राइड फूड खाया, बहुत मिठाइयाँ खाई और एक्सरसाइज कुछ नहीं किया, तो उसमें क्या होगा, शुरू में तो आपकी बॉडी वो सब सह लेगी, लेकिन जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी तो उनका असर, जो गलत असर है, वो आपकी बॉडी में शो होना शुरू होगा। तो इसी वजह से कुछ होती हैं बीमारियां जो जेनेटिक होती हैं, तो आपकी family में आपके दादा दादी को, आपके नाना नानी को, आपके माँ बाप को कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं, तो जो बीमारियों का असर आप पे भी लाजमी पड़ेगा।
तो ऐसी बीमारियों के लिए आपको शुरू से ही एहतियात बरतनी पड़ती है। अब मैंने बहुत बार अपनी कुकिंग जो व्लॉग्स बनाए हैं उनमें बार बार कहती हूँ डीप फ्राइड ना खाया करें, अच्छा नहीं है, इस, इसका असर बहुत बुरा बॉडी पे पड़ता है, तरह तरह की बीमारियां आती हैं। लेकिन सुनना ना सुनना वो आपकी मर्जी है। लेकिन आ, मैं ऑलरेडी बहुत चीज़ों से गुजर चुकी थी, ब्लड प्रेशर हाई है और भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी कुछ है लाइफ में चलता है, सब कुछ चलता है और हंस के उसको लेना चाहिए। जो भी हो रहा है बॉडी में या होगा आगे, या तो आप उसको हंस के ले लें और ज़िंदगी के जो प्रॉब्लम्स या जो भी इश्यूज आपकी बॉडी के साथ आ रहे हैं उनसे आप हंस के डील कर लें, अपने रब पे विश्वास करके कि वो मेरा मालिक है, वो जानता है कि मैं किससे गुजर सकती हूँ, किससे नहीं गुजर सकती। वो आपको आपकी सहने की हिम्मत से ज़्यादा कभी नहीं देता। जितना आप उस पे विश्वास करते हो ना, उतना ही आपके रब को भी आप पे विश्वास होता है कि ये मेरा बंदा, मुझे इस पे विश्वास है कि इसकी जितनी मर्जी मैं आजमाइशें ले लूं, लेकिन इसका विश्वास मेरे ऊपर से कभी नहीं टूटेगा। और जब आपका विश्वास नहीं टूटता ना, वो आपको बिल्कुल ऐसे संभाल के रखता है। बेशक हमें तकलीफों से, दुख से, दर्द से गुजरना पड़ता है, बेशक हमें ऑपरेशंस करवाने पड़ते हैं, बेशक हमें ढेर सारी दवाइयां लेनी पड़ती हैं, लेकिन वो हर बार किसी बड़ी नई मुसीबत से आपको निकाल लेता है। और आखिर में जितना आप लिखवा के आए हो, आपने रहना तो उतना ही है, तो फिर फिक्र किस बात का <laughs> है ना। यही बात मैं हमेशा कहती हूँ कि मौत से तो कभी घबराना नहीं चाहिए। और जो लोग बददुआएं देते हैं कि फलां दिन तुम मर जाओगी, वो हो जाएगा, ये हो जाएगा, ऐसी बददुआएं वापस टकरा के आसमान से वो वापस उन्हीं के ऊपर गिरती हैं। मेरा कोई कुछ बिगाड़ने वाला नहीं है, इतना मुझे मेरे रब पे विश्वास है। और इसीलिए देखिए इतने देर के बाद भी मैं आपके पास आई हूँ, मेरे में कोई फर्क आपको महसूस हुआ? कुछ नहीं। लेकिन आप आगे बात सुनेंगे तो आप हैरान होंगे कि जिंदगी में क्या-क्या चीजें होती हैं, किन-किन चीजों से गुजरना पड़ता है। लेकिन अगर आप अपने अंदर दिल अपना आपका मजबूत है, आपकी पावर, will power जो है जीने की, वो अगर मजबूत है, तो किसी की कोई भी बात आपको हिला नहीं सकती। आपका वो एक रब जिसने ये पूरी दुनिया को रचा है, आपको बनाया है, वो उसके सिवा कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वो अगर आपसे नाराज है तो वो आपका बिगाड़ेगा, लेकिन दूसरों के कहने पे वो कभी किसी के कहने पे दूसरे का कुछ नहीं बिगाड़ेगा। ऐसा होता है। और ये तो बिल्कुल बेवकूफ़ी है कहना कि मैं कहूँगी तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा।
कोई रब से बड़ा नहीं है। अगर रब है ना साथ तो इंसान किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और एक इंसान के अंदर इतनी पावर नहीं है कि उसके कहने से दूसरे का कुछ हो जाए, अच्छा या बुरा। अच्छा दुआओं से होता है। आप किसी के लिए दुआ मांगते हो तो हाँ रब उसकी दुआ कबूल कर ले तो होता है, लेकिन बद दुआ मैं बिल्कुल इस बात से एग्री नहीं करती हूँ। तो जी आज मैं इतने दिनों के बाद meri Kahani Meri Zubani उसको बताने क्यों आई हूँ? इसलिए आई हूँ क्योंकि जिंदगी में जो जो कुछ गुजर रहा है, बहुत इम्पोर्टेंट पड़ाव, बहुत इम्पोर्टेंट मार्क्स आपकी जिंदगी में आते हैं, जो कि आपकी जिंदगी का जैसे इम्पोर्टेंट डेट है, आपके घर में बच्चा पैदा हुआ, वो डेट है आपकी इम्पोर्टेंट डेट है, आप उसको मार्क कर लेते हो और सारी उम्र उसको याद रखते हो। तो ये कुछ एक इम्पॉर्टेंट चीजें जो लाइफ में हो रही हैं, वही तो meri Kahani Meri Zubani में पहले भी आपको बताया। तो अभी जो हो रहा है आपको मैं बहुत इत्मीनान से बताती हूँ। और मेरे कुछ एक फ्रेंड जो मेरे साथ बहुत मोहब्बत करते हैं, मुझे पता है वो भी स्ट्रांग है और वो भी रब में विश्वास करते हैं, तो मुझे सिर्फ और सिर्फ उनकी दुआएं चाहिए, मेरी बेटी के लिए, मेरे लिए और उन सब के लिए जो हमारे दोस्त हैं, जो हमारे दुश्मन हैं, अल्लाह उनको भी अच्छे से रखे, उनके गुनाहों को माफ़ करे। और अगर अल्लाह ने, भगवान ने उनको माफ़ किया तो हम इंसान हैं, हम कौन होते हैं कुछ कहने वाले। मैं तो वैसे भी किसी की बात ऐसा नहीं कि मैं दिल में रखती हूँ, मैं दिल में बात नहीं रखती कि उससे मुझे दुश्मनी निकालनी है। मैं सिर्फ और सिर्फ जो मेरे साथ हुआ उसको दिल में रखती हूँ ताकि आगे से इस बात पे मैं धोखा ना खाऊं। इसलिए वो बातें मुझे याद रहती हैं और ताउम्र याद रहती हैं और रहेंगी। तो बात जो आपसे आज शेयर करनी है वो ये है, काफ़ी टाइम से मेरी बेटी के और मेरे टेस्ट चल रहे थे। बेटी वैसे ठीक है देखने में, मैं भी हट्टी कट्टी हूँ, बिल्कुल देख लो आपके सामने हूँ, लेकिन मेरी बेटी की जब लास्ट अपॉइंटमेंट हुई तो उसमें आ, हो गया कोई महीना डेढ़ महीना कुछ ऐसे हो गया। तो डॉक्टर ने बताया कि काफ़ी टाइम से इसके ब्लड टेस्ट में जो आ रहा है कि कहीं बॉडी में एक छोटा सा छोटा सा cancer का आ, क्या बोलते हैं उसको, जैसे जर्म होते हैं, तो ऐसे एक सेल है आ, उसका cancer का, जो अभी एक्टिव नहीं है, वो चुपचाप बैठा हुआ है बॉडी में, लेकिन कभी एक्टिव हो जाए तो हमें पता ना चले, क्योंकि अपॉइंटमेंट कई बार कई कई महीनों के बाद होती है या साल में एक बार। अब इतने सालों से बेटी को कुछ नहीं हुआ था तो उसका चेकअप जो है साल में एक बार हो रहा था। डॉक्टर सेटिस्फाइड थे कि भाई सब कुछ ठीक है, और हमेशा कह देते थे नहीं वो है वहां तो कोई बात नहीं, वो आपको नुकसान नहीं दे रहा है।
लेकिन ये पिछली अपॉइंटमेंट हम लोग एक नए डॉक्टर के पास गए, वो वाला डॉक्टर जो रेगुलर देखता था वो नहीं था। तो उसने हमें आ, कहा कि ये आपका इतने टाइम से टेस्ट ऐसा आ रहा है, तो वो डॉक्टर्स ने कुछ कहा नहीं आपसे? हमने कहा कि उसने सिर्फ यही कहा है कि अगर वो कुछ एक्टिव नहीं है तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है उसको हिलाने की, खामखा अब पता भी नहीं है बॉडी में कि है कहाँ पे। तो ये सबसे बड़ी बात थी। तो इस डॉक्टर ने कहा नहीं, ये गलत है, आपकी अपॉइंटमेंट साल में एक बार हो रही है। साल में एक बार अगर कभी वो एक्टिव हो जाता है तो ना आपको पता चलेगा ना हमें पता चलेगा। तो तब तक साल भर में वो कहाँ कहाँ फैलता है हमें इसका कुछ पता नहीं चलेगा। तो जी उसने ढेर सारे टेस्ट करवाए बेटी के। उसके नेक में कुछ नजर आया, क्योंकि पहले उसका cancer नेक से यहाँ थायराइड होती है ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड में हुआ, वहां से उसका बाद में सेकंड टाइम हुआ तो हार्ट के पास हुआ, थर्ड टाइम हुआ तो उसके लंग में जो फेफड़े होते हैं उसमें नजर आया। लेकिन थर्ड टाइम जो था वो जब रेडिएशन देने लगे थे, आपको meri Kahani Meri Zubani में याद होगा, मैंने बताया था कि अपने आप ही वो cancer गायब हो गया, तो कहीं नजर नहीं आया, डॉक्टर्स ने रेडिएशन नहीं दी उसको, कुछ भी नहीं हुआ ऐसा। तो अब जो है चौथी बार, फोर्थ टाइम, अभी फिर से ये पता चल रहा है ब्लड टेस्ट में और कि कहीं पे बॉडी में cancer है, लेकिन ये नहीं पता चल रहा कि वो कहाँ है। सीटी स्कैन में वो आ नहीं रहा है, एमआरआई स्कैन किया उसमें भी नहीं आ रहा है। तो ये जो cancer है बेटी का, ये एक खास किस्म का cancer होता है। इसको पकड़ने के लिए एक स्पेशल मेडिसिन होती है जिसको इंजेक्शन उसका लगा के आपकी वेन में, आपकी नस में इंजेक्शन लगा के उसके एक घंटे बाद सीटी स्कैन किया जाता है या अल्ट्रासाउंड भी किया जाता है। तो ये अलग अलग तरह के टेस्ट होते हैं, जिनको नहीं मालूम और मालूम करना चाहते हैं तो मैं आपको बता सकती हूँ। तो बेटी को वो टेस्ट करने के लिए दो हफ्ते स्पेशल डाइट पे जाना पड़ता है। तो आजकल जो मेरी कुकिंग हो रही है ना, वो इसी मसले में हो रही है कि बेटी को दूध, दही, घी, बटर ऐसी चीजें सब बंद होती हैं। तो उसके बाद वो जो इंजेक्शन लगाते हैं तब जाके उसका असर होता है। तो अब एक हफ्ता तो निकल गया, नेक्स्ट वीक भी बेटी को अभी I think दस दिन के करीब और उसको ये स्पेशल डाइट पे रहना है। वो स्पेशल डाइट के बाद उसका जो एक्सरे एक्सरे नहीं सॉरी स्कैन होना है जो इंजेक्शन देने के बाद, वो इंजेक्शन जो है वो एक किस्म का जो cancer को ट्रीट करने के लिए होता है वैसा ही वो इंजेक्शन है। तो उससे क्या होता है, जैसे पूरा हाईलाइट हो जाता है बॉडी में। ऐसा है कि एक जगह पे अगर एक cancer सेल है या दो हैं तो वो एकदम चमकने लगती हैं, स्कैन में वो चमकती हुई नजर आती हैं। तो वो एक तरह की रेडिएशन होती है जो जिसका इंजेक्शन लगाया जाता है। तो जब वो सेल को लोकेट कर लेंगे ना, तो फिर बेटी को इसको हॉस्पिटल एडमिट करेंगे एक दिन के लिए और इसको रेडिएशन देंगे। इसको कीमोथेरेपी देने की ज़रूरत नहीं है, इसको रेडिएशन देंगे। और रेडिएशन के दौरान आप किसी के कांटेक्ट में नहीं आ सकते, क्योंकि अगर कोई नॉर्मल इंसान उस वक्त जिसको रेडिएशन मिली है उससे मिलता है तो उसको cancer का डर होता है। रेडिएशन इतनी बैड होती है, इसीलिए जो एक्सरे करते हैं, एक्सरे मशीन से रेडिएशन निकलती है, इसलिए आपको वो एक बहुत भारी सा एप्रन होता है वो पहनने को कहते हैं कि एक्सरे हो रहा है तो आप वो पहन लीजिए कि आपकी बॉडी में रेडिएशन ना जाए। तो इसको बेटी को फिर एक दिन हॉस्पिटल में रात दिन वहां रहना पड़ेगा, अगले दिन घर आ सकती है। तो बॉडी में cancer तो है लेकिन उसको लोकेट करना है कि है कहाँ पे। तो जी है तो हिम्मत से काम लेंगे, उसको हम डील करेंगे उसके साथ। और बेटी भी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल शुक्र है भगवान का कि ऐसी कोई भी बात नहीं है कि घबरा रहे हों या फिक्र कर रहे हों कि क्या है। अरे भगवान ने 3 बार पहले बचाया, अभी चौथी बार है तो फिर क्या हो गया। और है भी एक सेल कहीं पे, एक छोटा सा तो है, तो उसको ट्रीट कर लेंगे। तो प्रेयर्स की ज़रूरत हर तकलीफ में होती है। आप मेरे दोस्त सब बहुत अच्छे हो, आप सब साथ दोगे, दुआओं में याद रखिएगा। और जो पाकिस्तान के मेरे दोस्त हैं, अभी तो इतना अच्छा वक्त आ रहा है कि रमज़ान का महीना शुरू होने वाला है। आप सबसे मेरी दुआ है कि आप जब भी दुआ करें रमज़ान के दिनों में, मेरी बेटी के लिए दुआ कीजिए और मेरे लिए दुआ कीजिए, क्योंकि मैं भी अपनी बात अभी आपको बताती हूँ कि मेरा क्या प्रॉब्लम चल रहा है। तो थोड़ा सा मेरा भी है, लेकिन अभी बताऊं इस वीडियो <laughs> में या बहुत लंबी हो गई वीडियो तो फिर नेक्स्ट वीडियो में बताऊं। तो जी मैं, मेरे ख्याल से मैंने अभी टाइम देखा तो 20 मिनट के करीब वीडियो हो चुकी है। तो मैं आपको अगली एक और वीडियो बना के उसमें बताती हूँ। तो बहुत बहुत शुक्रिया साथ बने रहने के लिए। दुआओं में याद रखिएगा और जो बदुआ देते हैं उनके लिए भी दुआ करिए।
कि उनका खुदा उन्हें माफ़ करे ऐसी हरकतों से और उनका खुदा उनको अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए उनको, उनके दिल में ऐसी फीलिंग्स आएँ कि वो अच्छे से रहें। हम किसी से दुश्मनी नहीं पालते दिल में, ना हमें पालनी है। इसीलिए मैंने कभी लाइव करके या मैंने कभी व्लॉग्स बना के कोई गुस्सा नहीं निकाला, क्योंकि वो हरकतें एक इंसान की नहीं होती हैं, वो हरकतें इंसान से बदतर लोग जो होते हैं उनकी होती हैं। तो उनका खुदा उनको तौफीक दे कि वो ऐसी हरकतों से बाज आएं। बहुत शुक्रिया, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।